हेलो स्टूडेंट्स, यहाँ पे मैं ByParts के कुछ दो क्लासिक इंटीग्रेशन के बारे में आपको बताऊंगा जो आपको बहुत बार देखने को मिलेंगे। ठीक है, अब वो दो क्लासिक इंटीग्रेशन हमारे पास क्या है, जैसे पहला इंटीग्रेशन है हमारे पास इंटीग्रेशन ऑफ ई की power x f x plus f dash x. Integration of e की power x f x plus f dash x, ये मेरे पास पहला इंटीग्रेशन है कि भाई इस तरह का इंटीग्रेशन का आंसर क्या आता है, कैसे उसे करते हैं। तो इंटीग्रेशन ऑफ ई की power x f x plus f dash x. अब देखो ई की power x f x plus f dash x, इसको हमें जैसे करना है कि भाई इसका आंसर क्या आएगा। ठीक, अब इसका आंसर क्या आएगा, इसको करने के लिए मैं ऐसा करता हूँ, इसे दो अलग अलग इंटीग्रेशन में ब्रेक कर देता हूँ। ई की पावर एक्स एफ एक्स, ई की power x f dash x d x. ठीक है, अब ऐसा करता हूँ, इस वाले पे मैं ByParts लगाता हूँ, इस वाले पे मैं ByParts लगाता हूँ, और ByParts लगाने के लिए मैं ऐसा करता हूँ, एफ एक्स को तो मान लेता हूँ फर्स्ट और ई की पावर एक्स को मैं मान लेता हूँ सेकंड। ठीक, तो यहाँ पे इसका इंटीग्रेशन जब मैं लगाऊंगा ByParts से, तो first function f x as it is होगा, सही बात, और ई की पावर एक्स का इंटीग्रेशन होगा ई की पावर एक्स माइनस इंटीग्रेशन, जो पहला फंक्शन माना है उसका डिफ्रेंशिएशन, उसका डिफ्रेंशिएशन क्या होगा एफ डैश एक्स, ठीक, और ई की पावर एक्स का इंटीग्रेशन क्या होगा ई की पावर एक्स डी एक्स। अब इससे हुआ क्या, इससे हुआ ये कि जो एफ डैश एक्स ई की पावर एक्स है ये इससे कैंसिल आउट हो गया, ये इससे कैंसिल आउट हो गया, तो बचा क्या ई की पावर एक्स एफ एक्स, भाई बचा क्या ई की पावर एक्स एफ एक्स हमारे पास बचा। तो answer of this will be e की power x into f x plus c, कि भाई इस क्वेश्चन का हमारे पास आंसर क्या है, ई की power x f x plus c, ये हमारे पास इसका आंसर है कि integration of f x plus f dash x is equal to e की power x f x plus c. इसी तरीके का एक दूसरा खूबसूरत इंटीग्रेशन होता है, इसी तरीके का एक दूसरा खूबसूरत इंटीग्रेशन क्या है, जैसे integration of f x plus x f dash x, integration of f x plus x f dash x, ये दूसरी फॉर्म है। अब वापस इसके बारे में मैं सोचूंगा कि भाई इसका आंसर क्या है, कि integration of f x plus x f dash x, what should be the answer of this, कि इसका आंसर हमारे पास क्या होना चाहिए। अब इसका हमारे पास आंसर क्या होना चाहिए, इसके आंसर के लिए मैं वापस, भाई इसके आंसर के लिए मैं वापस क्या करूंगा, यहाँ पे आह, इसके आंसर के लिए वापस इस एफ एक्स को अलग ब्रेक कर लिया, ठीक है, और इस एक्स ई की power sorry x f dash x को अलग कर लिया। इस वाले पे मैंने ByParts लगाया, कैसे, एफ एक्स को फर्स्ट और वन को सेकंड फंक्शन मान के। अब एफ एक्स को फर्स्ट और वन को सेकंड मानूंगा तो एफ एक्स तो एज इट इज, वन का इंटीग्रेशन क्या है एक्स, ठीक, माइनस इंटीग्रेशन एफ एक्स का डिफ्रेंशिएशन क्या हो गया एफ डैश एक्स, और वन का इंटीग्रेशन क्या हो गया एक्स डी एक्स। इससे फ़ायदा चमका आपको कि भाई क्या फ़ायदा हो रहा है, भाई चमक में आया नहीं आया, फ़ायदा क्या है कि भैया ये जो दे रखा था वो इससे कट गया, अब ये जो दे रखा था वो इससे कट गया तो बचा क्या, एक्स एफ एक्स बचा। तो answer of this will be x f x plus c, कि इसका आंसर हमारे पास क्या है x f x plus c. तो ये दो प्यारे प्यारे से छोटे मोटे से ByParts के फॉर्म्स हैं। क्या फॉर्म्स हैं, e की power x f x plus f dash x d x, इसका इंटीग्रेशन क्या होता है ई की पावर एक्स एफ एक्स, और f x plus x f dash x d x, इसका इंटीग्रेशन क्या होता है x f x plus c. ठीक बात। अब आते हैं इस पे क्वेश्चन करते हैं कि इस पे क्वेश्चन आखिर किस तरह के आएंगे। जैसे मान लीजिए हमें क्वेश्चन करना है, पहले कुछ आसान लड्डू लड्डू से क्वेश्चन करेंगे। e की power x tan x plus sec square x, बहुत ही लड्डू सा क्वेश्चन दिया है। e की power x tan x plus sec square x. What is f x? F x is tan x here. What is f dash x? F dash x is sec square x here. तो ये तो एफ एक्स है और ये एफ डैश एक्स है, हाँ या ना भाई, ये तो एफ एक्स है और ये क्या है एफ डैश एक्स है। अब ये एफ एक्स है, ये एफ डैश एक्स है, तो ई की power f x plus f dash x का आंसर क्या होता है ई की power x tan x plus c. क्या आंसर होता है ई की power x tan x plus c. था लड्डू क्वेश्चन। चलो एक और करते हैं। नंबर टू जैसे है एक्स ई की power x upon x plus one का होल स्क्वायर डी एक्स, ये हमें दे रखा है ई की power x upon x plus one का होल स्क्वायर। कैसे भी लिख लो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अब यहाँ पे हमें इसका आंसर निकालना है कि भाई इसका आंसर क्या होगा। अब इसका आंसर निकालने के लिए मैं ऊपर वाले x में एक वन अपनी तरफ से ऐड और एक वन अपनी तरफ से सब्ट्रैक्ट कर दिया, ठीक। अब इसको मैंने इसके नीचे लिखा तो ये हो गया e की power x one upon x plus one, ठीक बात, और इसको इसके नीचे लिखा minus one upon x plus one का होल स्क्वायर डी एक्स।
कुछ चमका या नहीं चमका कि भाई ये तो हमारे पास है एफ एक्स और ये हमारे पास है एफ डैश एक्स। तो एफ एक्स का differentiation one upon x plus one का डिफ्रेंशिएशन क्या होगा, minus one upon x plus one का होल स्क्वायर। तो इसका आंसर हमारे पास क्या आ गया, ई की पावर एक्स, एफ एक्स क्या है one upon x plus one plus c, कि answer of this will be this, कि इसका आंसर हमारे पास ये होना चाहिए। ठीक है, जैसे एक क्वेश्चन और करते हैं, x plus sine x upon one plus cos x, x plus sine x upon one plus cos x ये हमारे पास है। अब x plus sine x upon one plus cos x ये हमारे पास है, इसको हम कैसे करें भैया, इसको करने के लिए क्या सोचना चाहिए। अब देखो इसको करने के लिए थोड़ा सा उसी फॉर्म की जो हमने सेकंड फॉर्म पढ़ी है, क्या पढ़ी है second form, f x plus x f dash x वाली, उसी तरह से कुछ बनाने की से कोशिश की जाए। उसी तरह से कुछ बना लिया तो हमारा काम हो जाएगा। जैसे हम यहाँ पे इस वन प्लस कॉस एक्स को क्या लिख सकते हैं, साइन एक्स को लिख सकते हैं two sine x by two cos x by two, ठीक। और इस वन प्लस कॉस एक्स को क्या लिख सकते हैं, two cos square x by two d x, ठीक। इसको मैंने इसके नीचे लिखा तो ये हो गया integration x sec square x by two into one by two, ठीक बात। और इसको मैंने इसके नीचे लिखा तो ये क्या हो गया, टू से टू जाएगा, कॉस से कॉस जाएगा, साइन अपॉन कॉस क्या हो जाएगा, टेन एक्स बाई टू, ठीक बात, डी एक्स। अब देखो फॉर्म पहचानो कि फॉर्म कौन सी है। ये तो है मेरे पास एफ एक्स, ये है मेरे पास एक्स एफ डैश एक्स। तो सेकंड फॉर्म चमक में आई कि भाई ये तो है मेरे पास एफ एक्स और ये मेरे पास क्या है, एक्स एफ डैश एक्स। तो f x plus x f dash x का इंटीग्रेशन क्या है, भाई f x plus x f dash x का इंटीग्रेशन क्या है, एक्स एफ एक्स। तो answer of this will be x tan x by two plus c, कि इसका आंसर हमारे पास क्या होगा, x tan x by two plus c, that would be the answer of this question. ठीक बात, तो ये लड्डू क्वेश्चन था, हो गया अपने पास ये। चलिए इसके बाद और क्वेश्चन देखते हैं कि और क्वेश्चन किस तरह का हो सकता है हमारे पास। जैसे सपोज करो हमारे पास है क्वेश्चन नंबर फोर्थ, इंटीग्रेशन ई की power x L N x minus one upon x square d x.
अब e की power x l n x minus one upon x square d x, ये मेरे पास क्वेश्चन है, ठीक है। अब यहाँ पे एल एन एक्स का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, वन बाई एक्स। आपको सर वन बाई एक्स तो आपने दिया ही नहीं, ये तो minus one by x square है। तो सर इसका क्या करें, एल एन एक्स का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, वन बाई एक्स, तो कायदे से फॉर्म बनाने के लिए वन बाई एक्स होना चाहिए था, लेकिन है क्या, minus one by x square. तो इस क्वेश्चन के लिए हम क्या कर सकते हैं, तो इस क्वेश्चन के लिए हम ये काम कर सकते हैं कि वन बाई एक्स ऐड और सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं। क्या कर लेते हैं, वन बाई एक्स ऐड और सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं, उससे हमारे पास शायद चीज़ें आसानी से सॉल्व हो जाए। तो मैं ऐसा करता हूँ, यहाँ पे e की power x l n x plus one by x, और ये प्लस होगा शायद, l n x plus one by x square, यहाँ पे l n x plus one by x square है, तो l n x one by x मैंने ऐड किया और वन बाई एक्स मैंने सब्ट्रैक्ट किया। सब्ट्रैक्ट किया तो ये होगा ई की power x minus one by x plus one by x square. मैं जिस कॉन्सेप्ट को समझाना चाह रहा हूँ उस कॉन्सेप्ट के लिए यहाँ पे प्लस आएगा, है ना। तो e की power x l n x plus one by x d x और minus one by x subtract किया तो ये रहा, और plus one by x square ये रहा। सही जी। यहाँ पे अब यहाँ पे ये कहानी हमारे पास आ चुकी है, भाई यहाँ पे ये कहानी हमारे पास आ चुकी है। अब ये कहानी हमारे पास आ चुकी है तो ये अगर एफ एक्स है तो ये एफ डैश एक्स है, तो e की power x f x plus f dash x मिल गया। तो e की power x f x plus f dash x मिल गया, तो इसका इंटीग्रेशन क्या हो गया, e की power x l n x. इस वाले इंटीग्रेशन में ये अगर एफ एक्स है माइनस वन अपॉन एक्स का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, plus one upon x square. भाई माइनस वन अपॉन एक्स का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है, plus one upon x square. तो plus one upon x square ये वापस वही है, तो l n x minus one by x plus c. तो हमारे पास इसका आंसर क्या आ गया, e की power x l n x minus one by x plus c. ठीक बात बच्चों। तो ये हमारे पास जो मैंने दो प्यारे प्यारे से छोटे मोटे से इंटीग्रेशन आपको पढ़ाए हैं वो आपको समझ में आए। ठीक, जैसे इस पर चलो एक अच्छा और क्वेश्चन करते हैं कि इस पर कोई अच्छा सा क्वेश्चन करते हैं। जैसे अच्छे से क्वेश्चन में अगर हम देखें, अच्छे से क्वेश्चन में देखें हम, जैसे मान लीजिए हमें दे रखा है दे रखा है हमें L N x upon one plus L N x का होल स्क्वायर डी एक्स। मान लीजिए मुझे दे रखा है L N x upon one plus L N x का होल स्क्वायर डी एक्स, ये क्वेश्चन दे रखा है। अब इस क्वेश्चन को हम कैसे करें? आप कहोगे ना तो इसमें ई की पावर एक्स है, ना इसमें एफ एक्स है, ना इसमें एफ डैश एक्स है। तो सर इस क्वेश्चन को करने का तरीका क्या है? What should be the way to do this question, कि भाई हम किस तरीके से इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। अब देखो इस क्वेश्चन को करने के लिए अगर हम सोचें कि भाई कैसे कर पाएँ इस क्वेश्चन को, तो एल एन एक्स को टी सब्सटीट्यूट कर लेते हैं। भाई अगर हम यहाँ पे एल एन एक्स को टी सब्सटीट्यूट कर लें तो एक्स कितना होगा, ई की पावर टी। भाई एल एन एक्स अगर टी है तो एक्स कितना हो जाएगा हमारे पास, ई की पावर टी। एक्स ई की पावर टी है तो डी एक्स कितना हो गया, ई की पावर टी डी टी। भाई डी एक्स कितना हो गया, ई की पावर टी डी टी। तो एल एन एक्स तो हो गया मेरे पास टी, डी एक्स मेरे पास हो गया ई की पावर टी डी टी, ठीक, और ये नीचे क्या हो गया, टी प्लस वन का होल स्क्वायर। अब देखो जो क्वेश्चन नंबर टू किया था वो यही था क्या, <laughs> जो क्वेश्चन नंबर टू किया था वो यही था क्या कि भाई हम इसमें टी को प्लस वन माइनस वन, ठीक, और इसको इसके नीचे ई की power t one upon t plus one minus one upon t plus one का होल स्क्वायर डी टी, ठीक। तो इसका इंटीग्रेशन क्या होगा, ये एफ एक्स है, ये एफ डैश एक्स है, तो इसका इंटीग्रेशन फॉर्म के हिसाब से क्या है, ए की power t upon t plus one plus c. अब हमें टी में आंसर थोड़ी बताना है, हमें तो एक्स में आंसर बताना है। तो ई की पावर टी को लिख सकते हैं एक्स और टी को लिख सकते हैं एल एन एक्स। तो आंसर क्या आ गया, x upon L N x plus one plus c, x upon L N x plus one plus c, ये इस इंटीग्रेशन का आंसर आ गया। हम इसमें ऐसा भी कर सकते थे कि यहीं पे प्लस वन माइनस वन करके और फिर ByParts लगा देते। भाई सपोज करो मैं इसमें डी एक्स लिखता, प्लस वन माइनस वन में इसे लिखता, तो ये हमारे पास क्या होता, integration one upon one plus L N x, ठीक, minus integration one upon one plus L N x का whole square d x d x. सही बात। अब यहाँ पे इस क्वेश्चन को डायरेक्टली यहाँ से भी किया जा सकता है। भाई डायरेक्टली यहाँ से करने के लिए इसमें ByParts लगा दो कि ये first function one second function, तो first function as it is one upon one plus L N x as it is, और वन का इंटीग्रेशन एक्स, माइनस इंटीग्रेशन ऑफ इसका डिफ्रेंशिएशन, इसका डिफ्रेंशिएशन क्या होगा, minus minus plus one upon one plus L N x का whole square into L N x का differentiation one by x into one का इंटीग्रेशन एक्स डी एक्स। तो एक्स डी एक्स कट गया और देखो ये प्लस वाला है और वो माइनस वाला, ये ऐसा कट गया, तो आंसर क्या आ गया, x upon one plus L N x plus c. तो देखो इस क्वेश्चन को करने का दोनों ही तरीके हो सकते थे, हम डायरेक्ट भी कर सकते थे और हम उस फॉर्म में बना के भी कर सकते थे। तो भैया ये दो प्यारे प्यारे फॉर्म्स हैं किसके, ByParts के, इंटीग्रेशन ByParts के ये दो प्यारे प्यारे से फॉर्म हैं और ये दो प्यारे प्यारे से फॉर्म पे क्वेश्चंस थे कि भाई किस किस तरीके के क्वेश्चंस हमसे पूछे जा सकते हैं। ठीक, उम्मीद करता हूँ ये जो दो प्यारे प्यारे से फॉर्म हैं ये आपको अच्छे लगे होंगे, समझ में आए होंगे, और अच्छे और समझ में आए हैं तो मुझे खून बढ़ाने के लिए, मुझे भी मोटिवेट करने के लिए इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और जो आपका फीडबैक है उसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखो। Thank you very much.